मैं एम एम अली हैदरी आप सभी का Haidari study point YouTube channel पे स्वागत करता हूं। पिछली वीडियो में हमने उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए टीचिंग स्किल यानी कि शिक्षण कौशल के सिलेबस को डिस्कस कर लिया है और कैसे कैसे क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जाते हैं वो भी बताया है। अगर आप लोगों ने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, उसकी मदद से ज़रूर देखें। आज की अपने इस वीडियो में हम लोग Child Psychology यानी कि बाल मनोविज्ञान के सिलेबस को डिस्कस करेंगे। कौन कौन से टॉपिक सिलेबस में शामिल हैं, किस किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन अब तक पूछे गए हैं और कैसे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं हैं, इन सभी बातों को आज की अपने इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। यानी कि अगर आप लोग इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो 10 नंबर हासिल करने के लिए बाल मनोविज्ञान सब्जेक्ट में आपको क्या-क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि सिलेबस में जो पहला टॉपिक है वो है व्यक्तिगत भिन्नता यानी कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस से रिलेटेड क्वेश्चन Super TET में पूछे जाएंगे। और अगला जो टॉपिक है वो है बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारक। वो कौन-कौन से कारक हैं जो कि बाल विकास को प्रभावित करते हैं, यानी कि आपसे वंशानुक्रम के बारे में पूछा जा सकता है। वंशानुक्रम के जितने भी नियम हैं, चाहे वो अर्जित गुणों के संक्रमण का नियम हो, मेंडल का नियम हो, समानता का नियम हो, प्रत्यागमन का नियम हो, इन सभी नियमों से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। साथ ही साथ वातावरण से भी आपसे सवाल पूछे जाएंगे। और बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारकों में एक कारक बुद्धि भी है, यानी कि बुद्धि भी आपके सिलेबस में शामिल है। बुद्धि से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे कैसे पूछे जाएंगे, आपसे बुद्धि का सिद्धांत पूछ देगा, बुद्धि का एक कारक सिद्धांत किसने दिया, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसने दिया, बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया, त्रिआयामी बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया, इस तरह से सवाल आपको देखने को मिलेंगे। अगला जो टॉपिक है वह सीखने की आवश्यकता की पहचान। इस टॉपिक से भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और साथ ही साथ पढ़ने के लिए वातावरण का सृजन करना, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको पूछा जाएगा। पढ़ने के लिए वातावरण का सृजन करने में आपको क्या-क्या चीज़ें पूछी जाएगी, तो आपको इसमें अभिप्रेरणा के बारे में पूछा जाएगा और मूल प्रवृत्ति के बारे में पूछा जाएगा। जैसा कि इस टॉपिक से एक बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि अभिप्रेरणा का मूल प्रवृत्तियात्मक सिद्धांत किसने दिया, तो मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया सबको पता है। मूल प्रवृत्ति 14 किसने दी थी, मैकडूगल ने दी थी। तो जब आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया, तो आपका जवाब आएगा मैकडूगल।
तो इस तरह से पढ़ने के लिए वातावरण का सृजन करने में आपको अभिप्रेरणा आएगा, मूल प्रवृत्ति आएगा। इस तरह से क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, जैसा कि मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत पूछा जा चुका है। साथ ही साथ आपके सिलेबस में शामिल है सीखने का सिद्धांत, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रिंसिपल्स ऑफ लर्निंग, इसमें कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ना है। इस टॉपिक से पिछले साल सुपर टेट में दो क्वेश्चन पूछे गए थे। मैं आपको बता दूं आपको क्या-क्या पढ़ना है सीखने के सिद्धांत में। सबसे पहले आपको थॉर्नडाइक के बारे में पढ़ना है। थॉर्नडाइक ने जो सिद्धांत दिया वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस इनके सिद्धांत से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया, ये क्वेश्चन सुपर टेट में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों अगर मैं इस सिद्धांत के बारे में आपको बताऊं तो इसी सिद्धांत को हम लोग प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत कहते हैं। ठीक है, ट्रायल एंड एरर थ्योरी इसी सिद्धांत को कहा जाता है। इसी सिद्धांत को हम लोग एस आर थ्योरी के नाम से जानते हैं। अधिगम का बंध सिद्धांत और संबंधवाद का सिद्धांत इस सिद्धांत को कहा जाता है। साथ ही साथ इस सिद्धांत को संयोजनवाद का सिद्धांत भी कहा जाता है। तो दोस्तों एक ही सिद्धांत है जिसके कितने नाम हैं, लगभग पाँच या छः नाम हैं। और आपसे सुपर टेट में पूछा जा चुका है उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत। तो संभावना ये बनती है कि इसी सवाल को नाम बदल के पूछ दे, तो आप लोगों को बिल्कुल तैयार रहना है। तो थॉर्नडाइक आपसे पूछा जाएगा, साथ ही साथ आपको पावलोव से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पावलोव ने जो सिद्धांत दिया वो कौन सा सिद्धांत दिया? पावलोव ने जो सिद्धांत दिया था उसका नाम है शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत। शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया। इन्होंने अपना प्रयोग कुत्ते पे किया था। इनसे एक क्वेश्चन पूछा गया था, शास्त्रीय अनुबंधन न पूछ करके इसी सिद्धांत का नाम बदल के पूछ दिया था, प्राचीन, प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया? तो शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत को ही प्राचीन अधिगम का सिद्धांत या प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। और इसी सिद्धांत को हम लोग अनुकूलित अनुक्रिया के सिद्धांत से भी जानते हैं, के नाम से भी जानते हैं, अनुकूलित अनुक्रिया के सिद्धांत। तो बस नाम आपसे बदल के पूछ सकता है। कहने का मतलब यह है कि आपके लिए अधिगम के जो सिद्धांत हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। हमने थॉर्नडाइक के सिद्धांत, पावलोव के सिद्धांत के बारे में डिस्कस कर लिया। साथ ही साथ आपको कोहलर, स्किनर, सी एल हल और बंडूरा और गैने से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। गैने से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था कि गैने का अधिगम सुपनकी का जो सिद्धांत है उसका क्रम पूछा गया था। अधिगम सुपनकी के सिद्धांत का क्रम पूछा गया था।
तो अधिगम सोपानकी से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा चुका है। तो कहने का मतलब ये है कि अधिगम के सिद्धांत की बात करें तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और बाकी टॉपिक की मैं बात करूं तो आपके सिलेबस में शामिल है दिव्यांग छात्रों हेतु विशेष शिक्षा। दिव्यांग छात्रों के लिए विशेष शिक्षा का जो प्रावधान है उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है। जैसा कि एक बार क्वेश्चन पूछा गया है कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय अस्थि विकलांगता संगठन, राष्ट्रीय अस्थि, क्योंकि लिखने में मुझे दिक्कत हो रही है, राष्ट्रीय अस्थि विकलांगता संगठन, विकलांगता संगठन ये कहाँ पे स्थित है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है इस चैप्टर से जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये जो इसका जो जवाब है वो कहाँ क्या है, कोलकाता है। तो कोलकाता में स्थित है राष्ट्रीय अस्थि विकलांगता संगठन। तो कहने का मतलब ये है कि दिव्यांग छात्रों हेतु विशेष शिक्षा से इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। साथ ही साथ इस टॉपिक के अंतर्गत आप लोगों को विशिष्ट बालक क्या होते हैं, पिछड़े बालक, अपराधी बालक, सृजनात्मक बालक, समस्यात्मक बालक, इन सभी बालकों के बारे में भी आपको पढ़ लेना है। तो यहाँ पे मैंने जो पूरा सिलेबस डिस्कस किया दस नंबर के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दस नंबर आपके जो मैंने बताया इससे बाहर नहीं जाएंगे, इतना आप लोग पढ़ लेंगे डिटेल से तो दस नंबर आपके पक्के हैं बाल मनोविज्ञान में। और अगर आप लोगों को बात की जाए कि शिक्षण कौशल, तो शिक्षण कौशल के लेसन को मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसको देख लें, वो देख के भी आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि बाकी का जो दस नंबर है शिक्षण कौशल का, उसके लिए आपको क्या-क्या पढ़ना है। और अगर मैं अगले वीडियो की बात करूं तो अगले वीडियो भी आपको दस नंबर दिलाएगा, उसमें हम लोग लाइफ स्किल यानी कि जीवन कौशल के सिलेबस को डिस्कस करेंगे। लाइफ स्किल यानी कि जीवन कौशल से भी दस क्वेश्चन आते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे इस चैनल पर सीटेट यूपी टेट के साथ साथ सुपर टेट की भी तैयारी कराई जाएगी। नया चैनल है, आप लोगों के सहयोग की ज़रूरत है। Thank you very much. मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में।